गुड़ी सभी को चलिए गैसे कि हम कल बताए थे थर्म प्लास्ट्टिक थर्मोस्टीं प्लास्टिक उसमें एसे चुआ एक्जामपल बताए तो बोले थे कि उस इक्जामपल पर हम ये विस्तार पूर्वम्र बास्टीक यह मैं और दो यहां है और है यह क्या है पौलीजिश्टिक लिए चलिए सबसे व्हीं बात करते हैं पॉलिश्टुप यहां का है जिस्वावग राप्त होता है कि यानी पॉलिश्ट्रीन न क्या होता आने रखने الाथ ऊसका होता है यह किसका तो थर्मो प्लास्टिक पॉलिस्टाइविन यानिकि फेनील एथिलील के बहुली करम के प्राप्त होता है इसका आप्यों क्या है अम्ल रखने की बोतल और सेलों के कवरादी बनाने में होता है इसका प्योंकि ध्यान दिजेगा सबसे इंपॉर्टन चाहिं हम रखने की बोतल का प्योंग जो हता है पॉलिस्टाइविन का यानि बना होता है उसके बाद आज का भी जितना पॉइंट है यह बहुत इंपॉर्टन पॉइंट है यह वाला यानि कि ठोस कपूर से वास्प बनाने की क्रिया क्या उर्द्वपातन का उधारन है यानि ठोस ऐगलाalon कि पॉछता है ठोस कपूर से बात बनाने की क्या क्या करते हैं तो और बस बाते हैं और तो दूत से दही का बनना क्या है की मर्त के कारण यहां प्रक्त करन से बनता है अगला क्या है कि और प्र है ट्रोल का मुख्य संगता क्या तो अक्टेन है ध्यान दिजेगा पैक्टोल का मुख्य संगटर क्या है तो अक्टेन है फिर बात करतें गोबर गैस प्राकृति गैस बायो गैस से निकलने वाली गैसों मुख्यता मिथैन गैस होती है यह यह भी वड़न चीज है और सब को प्राहा सभी को यह चीज पता रहत इसकता है फिर भी इंपॉटें देजीड है तो घ्यान दीजेगा गोबर गैस प्राकृति गैस निकलने वाली गैसों में जो अतिया मिदैन गैस होती है फिर सेटान नेक्स्ट पॉइंट्ट क्या है लपीजी और पीजी का पर्मुख घटा क्या है यह ब्यूक्तें पैट्र और या स्वाइट लाइटर में गया ऊहता है थर दियान दीजेगा लाइटर में ब्यूटेन गया परियुक्त होता है कि यह सब्सक्राइब एक तरह सथ चाइब यह सब्सक्राइब लेकिन कभी करूछ सकता है तो अब सब्सक्राइब वेल्डिंग एवं फ़लों को क्रित्रिम रूप से पकाने के लिए एसे ट्रीन का व्यों किया जाता है कि यहां आपका है कैल्सियम करबाइड यानि कि करने पर यानि कि कारवाइड कार्वाइड किसे करेगा तो जल से करने के बाद क्या होता है यानि कि देता है कि फिर क्लोरो फ्लोरो कार्वन का जायदा तर इस्तेमाल रेफ्रीजेटर में होता है क्या है क्लोरो फ्लोरो कार्वन का जायदा तर इस्तेमाल क्या होता रेफ्रीजी रेटर में होता ध्यान दिजिएगा क्लोरो फ्लोरो कार्वन का जायदा तर रुप्योग यह बहुत इंपॉत पाइनग नाम क्या है अल्फा क्लोरो इसीटोफिनॉन यहीं बहुत इसलिए इसको रिपीट कर देते हैं ताकि आप सुनते सुनते आपको याद हो जाए तो अस्त्यू खैस का रासा नहीं क्या थैस अलफा क्लोरो एसीटोफिनोंपा बात करें नेसेलीन का मुख्यर स्रव्य क्या है जुगता ठीजिय का कि फरलों का मजूर स्वाद जोता फ्रॉक्टोस के कारण होता है तो इंपोर्टन पॉइंट को ही लाते हैं जो कि टच करें तो इस चूट रहा है यानिकि नुमरिकल चीज चूट रहा है यानिकि जितना यानिकि सब्जेक्टिव चीज है है वह सारा चीज हम इंपोर्टन चीज को लेका आए तो जी तो इसका रशाइन हम बता है आल्फा प्लोरो फिर फिर लो का मदूर स्वाद जो हता फ्रॉक्टोस के कारण होता है फिर वेकल्याइट वेकलाइट किसका था थर्मो सेटिक प्लास्टिक का एक्जांपल यह क्या ब प्लास्टिक का एक्जाम्पल बैकलाइट की बात कर रहे हैं तो यह फिनोल तथा फॉर्मेंट डियाइड को सोडियम हाइड्रोकसाइड की उपस्तिती में गर्म करके प्राप्त किया जाता है की स्कसराइड को ध्यान में रखना है उसके इसका आपउयों है कि प्रास्टिक यतर फिर उसके पौलिविनाइल प्रव्यॐ्यॐ लिखा रहेगा तो बात करते हैं जो है वाइनिल को राइड के बहुली करण से प्राप्त होता है यह किसका एक्जांपर है तो तो थर्मोशेटिंप्लास्टिक यह भी है थर्मोशेटिक प्लास्टिक तो द्यान में रहें इस सब इंप्रॉटन चीज़ है यानि कि यह उर्दपातन कि यह सब सारा आपका इंप्रॉटन तो फिर मिलेंगे नेक्स लासम तब तक रहें थैंक्यू